Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे FARADAY'S SECOND LAW OF ELECTROLYSIS। ठीक है, हमने अपना पहला लॉ किया था FARADAY'S LAW OF ELECTROLYSIS, first law जो किया था हमने, उस पर हमने उसका, उसके बारे में स्टडी किया था, उसके रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स किए थे। आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे FARADAY'S SECOND LAW OF ELECTROLYSIS। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट। अब हमारा FARADAY'S SECOND LAW क्या कहता है? कहता है when the same quantity of electricity is passed through a solutions of different electrolytes, दो इलेक्ट्रोलाइट्स लेने हैं अलग-अलग, अलग-अलग बीकर्स में, उन इलेक्ट्रोलाइट्स को हम, जो इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे उनको हम क्या करेंगे, आपस में जो इलेक्ट्रोड्स होंगे उनको आपस में सीरीज में कनेक्ट करेंगे। When the same quantity of electricity is passed through a solutions of different electrolytes connected in series, जो इलेक्ट्रोलाइट्स हमने लिए हैं वो सीरीज में कनेक्टेड किए हैं, उनमें से सेम क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो पास करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी सेम पास करेंगे, सेम, ये सेम वर्ड जरूर याद रखना है, सेम, अ, कहाँ गया, connected in same series, same quantity, yes same quantity, same quantity word याद रखना, इसमें ये खास चीज है, same quantity of electricity is passed through a solution of different electrolytes connected in series, अलग-अलग इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, सीरीज में कनेक्टेड है, कनेक्ट करेंगे, उनमें same quantity of electricity pass करेंगे, तो क्या होगा, the masses of substance produce, जो मास प्रोड्यूस होगा, डिपॉजिट होगा, जो प्रोड्यूस होगा कहां पे, इलेक्ट्रोड्स पे, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, उनके are directly proportional to their equivalent masses, वो किनके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, उनके इक्विवेलेंट वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। जो मास डिपॉजिट होगा, जो मास डिपॉजिट होगा वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इक्विवेलेंट वेट के। जितना ज्यादा मास उतना ज्यादा इक्विवेलेंट वेट होगा। जब हम क्या करेंगे, उन इलेक्ट्रोलाइट्स को सीरीज में कनेक्ट करेंगे, जैसे यहां पे, ठीक है, यहां पे हमने यहां पे negative, positive, positive, negative, negative, positive और यहां पे आ गया नेगेटिव। ठीक है, इस तरीके से हम क्या करेंगे, इसको इलेक्ट्रोलाइट्स को आपस में ज्वाइन करेंगे सीरीज में। ये क्या हमारा कॉपर सल्फेट, यहाँ पे ले लेंगे AgNO3, silver nitrate. अब क्या कहता है, कहता है कि जब हम सेम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे, जब ये इलेक्ट्रोलाइट सीरीज में आपस में कनेक्टेड होंगे, ये कॉपर सल्फेट इलेक्ट्रोलाइट लिया, इधर सिल्वर नाइट्रेट लिया, तो जो मास डिपॉजिट होगा वो किसके इक्वल होगा? मास, जो मास डिपॉजिट होगा, जैसे क्या क्या डिपॉजिट होगा, mass of copper, mass of Ag, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा? अपने ही जो उनके इक्विवेलेंट वेट्स होंगे, मतलब कॉपर का मास और कॉपर का ही इक्विवेलेंट वेट। कहने का मतलब किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? Equivalent weight of mass of copper, equivalent weight of silver. तो क्या कहा? The massive substance produced at the electrodes, जो मास प्रोड्यूस हुए इलेक्ट्रोड पे, जो मास आया वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था? Directly proportional to their equivalent masses, their equivalent masses to their, उनके अपने मास ऑफ कॉपर यहां पे, तो वहां पे भी आएगा इक्विवेलेंट वेट ऑफ कॉपर ही आएगा, क्योंकि आपस में क्या दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, क्या कहा? Are directly proportional to their equivalent masses. जो सब्सटेंस डिपॉजिट होगा, जो मास डिपॉजिट हुआ वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? उनके अपने ही इक्विवेलेंट वेट के। यहां पे कॉपर है तो यहां पे कॉपर, यहां पे सिल्वर, यहां पे दोनों आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ये भी दोनों आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। कब? जब हम सेम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे इलेक्ट्रो डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट में से, इलेक्ट्रोलाइट्स में से, जब वो इलेक्ट्रोलाइट्स आपस में सीरीज में कनेक्टेड होंगे। ठीक है, मैं कहने का मतलब जितना ज्यादा इक्विवेलेंट वेट आएगा उतना ज्यादा उनका मास होगा। पर अब इक्विवेलेंट वेट क्या होता है? इक्विवेलेंट वेट क्या होता है? मैंने बताया भी था अपने आपको इक्विवेलेंट वेट जो, अ, कि मॉलिक्यूलर मास अपॉन अगर जितने इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हुए हैं, ठीक है, अगर टू है तो डिवाइड कर देंगे टू के साथ, या फिर अगर एसिड हो तो बेसिसिटी लेते हैं, बेस हो तो एसिडिटी लेते हैं। ठीक है, अगर ये कॉन्सेप्ट आप समझना चाहते हो इलेक्ट-, इलेक्ट्रो सॉरी इक्विवेलेंट वेट का, तो आपको सोल्यूशन का चैप्टर देखना पड़ेगा, जिसमें मैंने मोलैरिटी, मोलैरिटी जब करवाई थी, मोलैरिटी नॉर्मेलिटी खास करके जब नॉर्मेलिटी मैंने समझाई हुई है, नॉर्मेलिटी में मैंने ये नॉर्मेलिटी में मैंने ये इक्विवेलेंट वेट का कंसेप्ट समझाया हुआ है। ठीक है, आप वहां पे जाके इसको एक बार देख लीजिए, वो भी कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा और ये भी हो जाएगा। ठीक है, तो, तो डेफिनेशन जो कहा, जो लिखा वही मैंने आपको बताया कि यहाँ पे क्या है कि जब हम सेम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो क्या होगा, जो मास डिपॉजिट होगा वो उसके अपने ही इक्विवेलेंट वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, अपने, दूसरे के नहीं, अपना। यहाँ पे भी कॉपर, यहाँ पे भी कॉपर, यहाँ पे सिल्वर, यहाँ पे भी सामने क्या है सिल्वर, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ये भी दोनों के आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। अब इसको डेराइव करते हैं।
जैसा हमने अपने फर्स्ट लॉ पे किया था, फर्स्ट लॉ से हम ड्राइव कर सकते हैं इसे। अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ क्या था, according to first law, Faraday का फर्स्ट लॉ जो था उसमें क्या किया था, W is equal to Z into Q, ये किया था, ये किया था W is equal to Z into Q। Z क्या था, इक्विवेलेंट कांस्टेंट Q था हमारा, जो इलेक्ट्रिसिटी पास की थी हमने, ठीक है। Q is equal to I into T भी किया था। चलो अब वहां पे नहीं आएंगे हम। तो ये तो आ गया फर्स्ट लॉ के साथ। मैंने क्या कहा, सेकंड लॉ क्या कहता है, जब सेम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट्स हैं उनमें से सेम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे, ठीक है। तो अगर, अगर दो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, for first electrolyte, for first electrolyte क्या होगी value, W one, W one is equal to Z one Q. Q क्यों लिखा मैंने, वो बोला क्यू वन क्यों नहीं लिखा, क्योंकि सेम इलेक्ट्रिसिटी पास करने जा रहे हैं। फॉर सेकेंड, सेकेंड इलेक्ट्रोलाइट के लिए क्या है, W two upon Z two Q. यहां पे भी क्यू, यहां पे भी क्यू, क्यू क्यों कहा, क्यू क्यों लिखा मैंने, क्योंकि हम सेम इलेक्ट्रिसिटी, सेकंड लॉ कहता ही है कि सेम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे। मैं तभी आपको अंडरलाइन करवाया था कि सेम वर्ड जो सेम इलेक्ट्रिसिटी है वो उस पर फोकस करना है हमने। ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू डिवाइड कर दो, डिवाइड करें यहाँ पे W one upon W two is equal to Z one upon Z two, Q Q cancel हो गया, क्यू क्यू कैंसिल। फिर एक चीज मैंने आपको बताई थी फर्स्ट लॉ में ही, अगर नहीं पता पहले फर्स्ट लॉ देख लीजिए, उसका भी लिंक आपको मैं आई बटन पे दे दूंगा, ठीक है। जो हम करते थे Z किसके इक्वल होता था, E upon nine six five double zero zero, छियानवे पाँच सौ, ये किया था हमने। E क्या था, इक्विवेलेंट वेट अपॉन जो मतलब nine six five double zero था। अब यहां पे हम वैल्यूज पुट कर सकते हैं। Z1 की क्या बनेगी, E one upon nine six five double zero, E two upon nine six five zero zero. ये कट गया, ये कट गया नाइन, ये वाले दोनों। तो क्या चीज बनी, W one upon W two is equal to Z one upon Z two is equal to E one upon E two. अब यहां से एक और चीज निकली, क्या निकली कि Z one upon Z two is equal to E one upon E two. मतलब electrochemical, electrochemical equivalent is directly proportional to equivalent weight, equivalent mass of sub-, that substance, that electrolyte. ठीक है, अब यहां पे क्या निकला कि या हम उलट कर सकते हैं कि जो हमारा ई आया, इक्विवेलेंट वेट आया, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? ECE के। EC मतलब इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, ठीक है। E is directly proportional to Z आ गया। ये कहां से आया इक्विवेलेंट वेट? यहां से, इस इक्वेशन, क्योंकि हमें पता है फर्स्ट लॉ में पढ़ा था Z is equal to E upon nine six five double zero zero. तो यहाँ पे हमने वैसे किया, Z one, Z की जगह पे हमने ये वैल्यूज पुट की, ये काट गया, ये सब तीनों चीज़ें आपस में इक्वल आ गई। अगर ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, तो ये भी तो आपस में दोनों इक्वल है, ठीक है। तो क्या हुआ, Z one is directly proportional to E, E one, Z two is directly proportional to E two. तो ओवरऑल क्या हुआ, Z is या E is directly proportional to Z या Z is directly proportional to E। अगर हम यहाँ पे कांस्टेंट हटा दें, यहाँ पे कांस्टेंट हटा दें तो यहाँ पे F आ जाएगा। F क्या है? फैराडेज। F क्या है हमारा? फैराडेज कांस्टेंट, ठीक है। इस, ठीक है, इसको क्या कहते हैं? फैराडेज कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू क्या है? Nine six five double zero coulombs, ठीक है। ये हमारी इक्वेशन निकल आएगी, ठीक है। इसको हम न्यूमेरिकल में आगे देखते हैं किस तरीके से हम इसे यूज करेंगे, फिर आपको ये क्लैरिटी होगी इस चीज की, ठीक है जी। अब देखिए एक न्यूमेरिकल देखेंगे तो वो हमें अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Second law, the same quantity of electricity was passed through copper sulphate and AgNO3 solution. Solution में से हमने same quantity of electricity pass की, कनेक्टेड इन सीरीज, जो सीरीज में थी। The masses of cop the, uh, the masses of copper and Ag deposited were 0.635 gram and 2.16 gram respectively. जो मास डिपॉजिट हुआ कॉपर का कितना था? 0.635 ग्राम और सिल्वर का 2.16 gram. Calculate the equivalent mass. Equivalent mass निकालना है किसका? सिल्वर का। इसका मतलब कॉपर का दिया होगा, तो कॉपर है 31.75 ग्राम। तो जैसा कि हमें पता है गिवन क्या क्या दिया है, ये देख लीजिए गिवन क्या क्या है। मास ऑफ कॉपर दिया है, यस, मास ऑफ कॉपर कितना दिया है? 0.635 ग्राम। मास ऑफ सिल्वर दिया है, यस, 2.16 ग्राम। इक्विवेलेंट वेट या मास कॉपर का कितना दिया है? 31.75 ग्राम। इक्विवेलेंट मास सिल्वर का फाइंड आउट करना, ये चीजें, ठीक है। अब इसकी अगर हम वैल्यू देखें, फॉर्मूला देखें तो क्या है हमारे पास, यही है ना जो हमने पढ़ा था, mass of copper is directly proportional to equivalent weight of copper, ठीक है। जो मास किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता था? अपने ही इक्विवेलेंट वेट के। तो यहां पे भी क्या है, mass of silver Upon equivalent weight of silver. बस अब क्या वैल्यूज पुट करो, वैल्यूज पुट करो। मास ऑफ कॉपर कितना है? 0.635, मास ऑफ सिल्वर कितना है? 2.16, इक्विवेलेंट वेट कॉपर का कितना है? Three point one, three point thirty one point seven five, silver का निकालना है, इक्विवेलेंट वेट ऑफ एजी निकालना है, ठीक है। अब हमारी क्या वैल्यू आएगी यहाँ पे? इक्विवेलेंट वेट ऑफ सिल्वर, ये इधर चला गया, ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया? 31.75, ये हमारी इस तरफ चली गई वैल्यू, ठीक है, और ये हमारी नीचे आ गई यहाँ पे 0.635 इंटू 2.16, ठीक है। अगर इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारी जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है? 108। मतलब इक्विवेलेंट वेट कितना है सिल्वर का? सिल्वर का इक्विवेलेंट वेट कितना आया हमारा? 108। ये न्यूमेरिकल सिंपल था, सिर्फ वैल्यूज ही भरनी थी, करवाने का मकसद सिर्फ यही था कि आपको पता चल जाए, ठीक है। सिंपल न्यूमेरिकल था, बिल्कुल सिंपल, सिर्फ वैल्यूज पुट की हैं। बस समझाने का मतलब था कि आपको वो डेफिनेशन जो कह रही है उसके बारे में आपको अच्छे से पता चल जाए कि किस तरीके से आपने वैल्यूज को पुट किया है, ठीक है। होप आपको ये फैराडेज का सेकंड लॉ अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। पहला भी हमने किया था, अगर नहीं वो वीडियो देखी आप, उसका मैं आई बटन पर लिंक दूंगा, वो चीज़ आप देखिए पहले, फिर ये समझने में आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही था। तो aapka gurukul चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। नए वीडियो में दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you, good bye, take care.